हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel nursing_ki_duniya में। तो मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप सभी थंबनेल देख के ही समझ चुके होंगे कि आज की जो हमारी वीडियो है ये जीएनएम छात्राओं के ऊपर है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे आप लोग हेडलाइंस देख पा रहे होंगे कि जीएनएम की छात्राओं ने किया धरना प्रदर्शन। जी हाँ दोस्तों, धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों इन्होंने धरना प्रदर्शन किया और जीएनएम स्कूल को आखिर क्यों किया गया है बंद। 24 घंटे में Hostel खाली करने का दिया गया आदेश। एंड साथ ही साथ देख सकते हो आप लोग, डेड बॉडी को भी करना पड़ा इंतजार। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए जानते हैं कि आखिर आज की इंफॉर्मेशन में क्या कुछ रहने वाली है। तो चलते हैं, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ इंफॉर्मेशन है। तो देखिए मेरे प्यारे साथियों कि क्या कुछ इंफॉर्मेशन है। देखिए यहाँ पे जीएनएम कॉलेज अनिश्चित काल के लिए बंद। देखिए कितनी बड़ी यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है कि जीएनएम स्कूल को ही अनिश्चित काल के लिए यहाँ पे बंद कर दिया गया। लेकिन क्यों बंद कर दिया गया है ये भी तो जानना जरूरी है। ये न्यूज़ जो है पीएमसीएच से आ रही है। इसमें क्या कहा जा रहा है कि राजापाकर जाने को तैयार नहीं नर्सिंग की छात्रा, यहाँ पे विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, इसीलिए अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया गया है। डॉक्टर से लेकर गंभीर मरीजों तक को यहाँ पे नहीं घुसने दिया, मेन गेट कराया बंद। देखिए कितनी बड़ी यहाँ पे विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। तो देखते हैं इसमें लाइन बाय लाइन कि इसमें क्या कहा जा रहा है। दोस्तों देखिए यहाँ पे जीएनएम कॉलेज को वैशाली जिले के राजापाकर में शिफ्ट करने का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। बुधवार को छात्राओं ने प्रदर्शन किया। जीएनएम की छात्राओं ने पीएमसीएच से लेकर अशोक राजपथ तक पैदल मार्च निकालते हुए नारेबाजी की। सैकड़ों की संख्या में छात्राओं ने क्लास बंद कर अधिकारियों के चैम्बर का किया घेराव। दरअसल पीएमसीएच की जीएनएम नर्सिंग की छात्राओं का स्कूल राजापाकर के वैशाली में शिफ्ट करने का निर्णय लिया गया, लेकिन उसकी मांग है कि इसे Patna में ही रहने दिया जाए और प्रैक्टिकल पीएमसीएच में ही हो। इधर हंगामे के बाद पीएमसीएच की जीएनएम कॉलेज की छात्राओं ने छात्राओं का यहाँ पे देख सकते हैं कि अनिश्चित काल के लिए अब इनके जो जीएनएम स्कूल है उसे बंद कर दिया गया है। कॉलेज में यहाँ पे देखिए सेंट ड्रॉय लगा दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने निर्देश जारी किया है कि अस्पताल के डॉक्टर अधीक्षक देख सकते हैं डॉक्टर I S Thakur ने आदेश यहाँ पे जारी किया है कि साथ ही 24 घंटे में यहाँ पे Hostel खाली करने का आदेश जारी कर दिया है। बताया जाता है कि कुछ कॉलेज कॉलेज के जो कुछ टीचर हैं उनको भी यहाँ पे चिन्हित किया गया है जिन्होंने छात्राओं को उकसाने का काम किया है, उसके खिलाफ भी नियमानुसार यहाँ पे कार्यवाही होगी। देखिए इसके साथ क्या कुछ न्यूज है, हम आगे पढ़ते हैं।
तो देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि पीएमसीएच की जीएनएम छात्राओं का समर्थन में बुधवार को अस्पताल की सीनियर नर्स व पैरामेडिकल छात्राओं ने भी साथ दिया। छात्राएं सुबह नौ बजे मेन गेट बंद कर दिया, बंद कर, करा दी। इसमें इमरजेंसी में आने वाले करीब दर्जनों मरीज गेट पर ही रुक गए। इतना ही नहीं, ओपीडी में आने वाले करीब आधा दर्जन डॉक्टर का भी गाड़ी मेन गेट पर ही रुक गया। यहाँ तक कि पोस्टमार्टम के लिए लाई गई जो डेड बॉडी थी, वाहन को एक घंटे तक गेट पर ही इंतजार करना पड़ा। मामले की जैसे ही जानकारी अस्पताल के अधीक्षक को हुई, उन्होंने मजिस्ट्रेट को सूचना दी। इसके बाद यहाँ पे देखिए, परिवहन थाने की महिला पुलिस व अस्पताल की सुरक्षा कर्मियों की टीम ने गेट खुलवाया तो मरीज, एम्बुलेंस, डॉक्टर व डेड बॉडी वाहन को प्रवेश मिला। देखिए, यहाँ पे डॉक्टर हो या फिर कोई भी डॉक्टर थे या डेड बॉडी थे, एम्बुलेंस था, इनके लिए कुछ भी मायने नहीं रख रहा था। सबको यहाँ पे देखिए गेट खोलने का ये लोग नाम ही नहीं ले रहे थे। इसके साथ ही यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि पीएमसीएच के अधीक्षक डॉक्टर I S Thakur ने बताया कि पीएमसीएच के पचपन सौ बेड के अस्पताल बनने के क्रम में निर्माण जारी है। सभी पुराने भवनों को एक एक कर तोड़ा जा रहा है। इसी कड़ी में जीएनएम कॉलेज को भी शिफ्ट किया जा रहा है। Patna के नए भवन में छत्तीस हजार वर्ग फुट की जगह, यहाँ पे देखिए इनका कहना है कि Patna में छत्तीस हजार वर्ग फुट की जगह व भवन नहीं मिलने के कारण नर्सिंग कॉलेज को, यहाँ पे नर्सिंग स्कूल को कहाँ शिफ्ट करा जा रहा है, तो राजापाकर वैशाली में। इसके साथ ही यहाँ पे और भी क्या कहा जा रहा है कि दो मई को भी सड़क पर उतरी थी छात्राएं, यानी कि इनका जो ये धरना प्रदर्शन है ये लगातार दूसरे दिन भी जारी रहा। देखिए, हाथ में बैनर पोस्टर लेकर हंगामा कर रही छात्राओं ने कहा कि मई को, यहाँ पे देखिए कहा कि दो मई को अधीक्षक आवास का घेराव करते हुए अशोक राजपथ व कारगिल चौक तक पैदल मार्च निकाला था। उस समय पीएमसीएच की डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट ने आश्वासन दिया था कि स्वास्थ्य विभाग को पत्र लिखकर समस्या का निदान किया जाएगा, लेकिन कोई निदान नहीं हुआ और क्लास को शिफ्ट करने की और क्लास को यहाँ पे शिफ्ट करने की बात कही गई थी। देखिए, इसके साथ ही यहाँ पे ऐसे में ऐसे में अगर शिफ्टिंग का फैसला वापस नहीं लिया गया तो छात्राओं का आंदोलन जारी रहेगा। छात्राओं का कहना है कि राजापाकर में प्रैक्टिकल व मरीजों के साथ पढ़ाई करने आदि सीखने की व्यवस्था नहीं है, यहाँ तक कि शौचालय आदि की भी व्यवस्था सही तरीके से नहीं है, वहाँ छात्राएँ सुरक्षित भी नहीं है। ऐसे में पढ़ाई करने में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो देखिए, बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है दोस्तों कि इधर यहाँ पे जब ये लोग का यहाँ पे धरना प्रदर्शन जारी हुआ तो अब अनिश्चित काल के लिए यहाँ पे स्कूल ही बंद कर दिया गया है। तो देखिए कैसी लगी है इन्फॉर्मेशन दोस्तों, आई होप कि आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही हो। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें एंड अपने दोस्तों में भी शेयर करें। जो भी जीएनएम एएनएम की छात्राएं हैं उनके पास तक ये न्यूज़ जरूर पहुंचा दीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चटपटी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक ले nursing_ki_duniya पे बने रहें। Bye bye, take care.